तो पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि अवनी अपनी जेठानी हेमा की हमेशा मदद करने में आगे रहती थी और उसे हमेशा अच्छी बातें सिखाती रहती थी। वहीं इसी बीच आपने यह भी देखा कि हेमा का पति सुनील उस पर किस तरीके से अत्याचार करता रहता है। वहीं कहानी के अंत में आपने देखा कि हेमा को छत में बने हुए स्टोर रूम की सफ़ाई करते वक्त पैसों का लिफाफा मिलता है और इस बारे में वो बिंदु से पूछती है। अब आगे। तो उस पैसे के लिफाफे को देखकर बिंदु की आवाज़ में उतार चढ़ाव होने लगता है। वो थोड़ा हड़बड़ा गई थी। अरे ये प, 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 पैसा मेरा है भाभी जी। क्या? लेकिन तुमने ये इतने सारे पैसे यहाँ पर क्यों रखे थे बिंदु? अरे वो भाभी जी आपको तो पता ही है ना कि मेरे पिताजी कितने बड़े शराबी हैं और वह यहाँ पर आते जाते रहते हैं तो बस। ओह हाँ। बस उन्हीं से बचाने के लिए मैंने ये पैसे यहाँ छुपा दिए थे, क्योंकि कल मेरी छोटी बहन गुनगुन का फ़ोन आया था। वो कह रही थी कि पिताजी गांव से यहाँ आ रहे हैं। दरअसल बिंदु हेमा के ससुराल में ही कई सालों से रह रही है, क्योंकि उसका घर काफ़ी दूर है। वहीं उसके माता पिता और छोटी बहन उसे कभी कभी मिलने आया करती हैं। खैर, हेमा को बिंदु की बात पर यकीन भी हो जाता है। अच्छा तो तुमने बिल्कुल सही किया, लेकिन फिर भी इसे और अच्छी जगह पर रखो ताकि किसी को भी ना मिल पाए। जी भाभी जी, जैसा आप कहें, अब मैं रख दूँगी। और हेमा सारे पैसे बिंदु को दे देती है। हम्म ठीक है, चलो अब किचन में चलते हैं। हाँ भाभी जी, याद आया, मैं तो गैस पर दूध चढ़ाकर आई थी। अरे तो जल्दी जाइए फिर। तो बिंदु दौड़कर किचन में जाती है और गैस बंद कर देती है। तभी दस मिनट बाद वहाँ पर वैजंती आ जाती है। वाह, आजकल तुम लोगों का काम पर ध्यान नहीं है, रोज कुछ ना कुछ बर्बाद करने पर तुली रहती हो। माफ़ कर दीजिए माँ जी, गलती हो गई। वैजंती मुँह बनाकर वहाँ से चली जाती है। तभी अजय कमरे में आता है और दरवाज़ा बंद कर लेता है। अरे आप, क्या हुआ? जल्दी छुट्टी हो गई क्या?
हाँ, बस आज तुम्हारी बहुत याद आ रही थी।
अच्छा, क्यों भला?
बस यूँ ही।
हो अच्छा, याद आया, आज वही दिन है ना जिस दिन हम लोग पहली बार मिले थे। सॉरी अजय।
मुझे पता था कि तुम भूल जाओगी। <laughs> लेकिन कोई बात नहीं, मुझे तो एक एक बात याद रहती है।
So sweet of you Ajay.
हम्म, ऐसे काम नहीं चलेगा, किस देना पड़ेगा।
<laughs> तुम भी ना नॉटी हो। वहीं ये सारी बातें हेमा बाहर से सुन लेती है और मुस्कुराती है और वहीं खड़े होकर मन में सोचने लगती है, काश मेरे पति भी मुझसे इतना प्यार करते। ओह, तुम क्या कर रही हो यहाँ? वो मैं देवरानी जी को उनका दुपट्टा देने आई थी। तो दे दो ना और जाओ यहाँ से, जा जाके कल के कपड़े धो, समझी? वहीं इन दोनों की आवाज़ सुनकर अजय और अवनी चौकन्ने हो जाते हैं तो अजय दरवाज़ा खोलता है।
क्या हुआ माँ?
ये देवर जी, ये दुपट्टा ले लीजिए। अच्छा ये दीजिए। और हेमा दुपट्टा देकर वहाँ से चली जाती है।
अजय, तुम्हें नहीं लगता कि जेठानी जी के साथ इस घर में अच्छा व्यवहार नहीं होता?
हम्म लगता तो है मुझे। माँ की आदत न जाने कब बदलेगी।
हम्म अजय, उन्हें छोटी छोटी बात पर डांट पड़ती रहती है। मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता।
मैं तो माँ को समझाता रहता हूँ, लेकिन माँ मेरी एक भी नहीं सुनती है अवनी। लेकिन तुम चिंता मत करो, समय के साथ सब ठीक हो जाएगा।
हम्म देखते हैं आगे क्या होता है। तो इसके बाद दोनों बाहर जाते हैं और खूब एंजॉय करते हैं। वहीं घर में माँ बेटी दोनों अकेले बालकनी में बैठे हैं और चाय पी रहे हैं। माँ, अपनी भाभी के तो बहुत मजे हैं, ज्यादा काम भी नहीं करना पड़ता और दिन भर बाहर घूमो मस्त अपने पति के साथ। हाँ। अरे तो क्या हुआ, अभी दोनों की उम्र है, थोड़ा एंजॉय करने दे, तू क्यों बोझ ले रही है? हम्म तुम तो भाभी के फेवर में ही बोलोगी क्योंकि तुम्हें पैसे जो मिले हैं। हाँ। चुप कर शर्मिला, कभी कभी तू ज्यादा ही बोल जाती है। हम्म तो क्या मुझे बोलने का भी हक नहीं है माँ? मैं पराई हो गई हूँ ना, इसलिए ऐसा बोल रही हो। अरे ऐसी बात नहीं है, तू रो मत। नहीं माँ, बस बहुत हुआ। जब से अपनी भाभी आई है तो मेरे बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचती, मुझे तो जैसे भूल ही गई हो। वैजयंती शर्मिला को गले लगा लेती है। अरे नहीं बेटा, तू तो मेरी जान है। सच्ची? हाँ बेटा। उसी शाम अजय और अवनी शॉपिंग करके वापस घर लौटे हैं।
माँ पापा, आप सभी के लिए हम लोग गिफ्ट लेकर आए हैं, देखिए तो कैसा है।
हाँ, हम लोग मॉल भी गए थे, वहाँ पर बहुत डिस्काउंट मिल रहा था, तो मैंने सोचा सभी के लिए कुछ ना कुछ ले आती हूँ। अच्छा दिखाइए तो भाभी जी क्या है। और अवनी सभी को एक एक बैग दे देती है। तो शर्मिला को बैग और पर्स मिला था, वही हेमा को एक साड़ी मिली थी। वाह, गिफ्ट तो काफी अच्छा लगा मुझे अपना।
हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया बहू।
थैंक यू पापा जी। लेकिन शर्मिला को अपना गिफ्ट बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। कुछ देर बाद शर्मिला और वैजयंती अवनी के पास जाते हैं और उसे खूब बातचीत करते हैं। वैसे भाभी एक बात बताऊं? हाँ बताइए ना। आप ना हेमा भाभी को ज्यादा भाव मत दिया करो, वह जितनी सीधी लगती है ना उतनी सीधी है नहीं, बता रही हूँ मैं। लेकिन आप ऐसा क्यों कह रही हैं ननद जी? अरे सही तो कह रही है, तुम तो भोली हो इसलिए उसकी सच्चाई को देख नहीं पा रही हो। हाँ, हेमा भाभी के परिवार वालों ने किस तरह उनकी शादी हमारे भाई से करवा दी ये तो हम ही जानते हैं सच। हाँ हाँ, लेकिन दीदी। अरे तू समझती नहीं, बस उसके चक्कर में मत पड़। और न जाने हेमा के बारे में दोनों माँ बेटी क्या क्या बोलती हैं। वहीं अवनी इन सब बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देती। वहीं आजकल शर्मिला अवनी से भी चिढ़ने लगती है और वह अपनी माँ से उसकी भी शिकायत करने लगी है। खैर कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन अचानक से सुनील कहीं गायब हो जाता है। सुनील रात से घर नहीं आया था, तो अजय अपने भाई को ढूंढने के लिए बाहर से घर आया था।
अरे बेटा अजय, क्या हुआ? तेरे भैया मिले या नहीं? पापा, भैया का मिलना तो दूर, उनका तो कुछ अता पता भी नहीं चल रहा है कहीं से भी।
क्या? हे भगवान, न जाने हमारे घर में ये सब क्या हो रहा है। आखिर जेठ जी कहाँ जा सकते हैं? ये सब हेमा की वजह से हो रहा है। हाँ, इन्हीं की वजह से है, भैया को रोज सुनना पड़ता है। लगता है इन्हीं सब चीजों से परेशान होकर वो कहीं बाहर निकल गए हैं।
नहीं शर्मिला, दीदी ऐसी बात नहीं है। भला इन सब चीजों में जेठानी जी की क्या गलती है? क्या अपनी भाभी, सुनील भैया खो गए हैं लेकिन आपको अभी भी हेमा भाभी की ही चिंता है। कमाल है।
शर्मिला, जरा सोच समझ कर बोलो। और वैजयंती, तुम हर बात का इल्ज़ाम हेमा पर मत लगाया करो।
हाँ वही तो मैं कह रही हूँ। हाँ हाँ क्यों नहीं। देखा माँ, इस घर में कोई भी मुझे अपना नहीं मानता। पराई हो गई हूँ ना मैं। मैं कल सुबह ही यहाँ से चली जाऊंगी, बस। अब जो भी कुछ करना है मुझे, मैं अपने ससुराल से ही करूंगी। अवनी, तुम्हें हमने छूट दी है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम सिर पर चढ़ जाओ, समझी?
माँ, ये क्या कह रहे हो?
तुम चुप रहो, जब मैं बोलती हूँ तो बीच में मत बोला करो। और इस तरह घर में काफी drama हो जाता है और सब एक दूसरे से बहस करने लगते हैं। उस समय घर में निखिल भी आ चुका था, लेकिन वह कुछ नहीं बोल रहा था। खैर, सुनील की मिसिंग कंप्लेन लिखवा दी जाती है। अगले दिन निखिल और शर्मिला मार्केट से सब्जी लेकर आ रहे थे कि तभी रास्ते में वही नकाब लगाया हुआ आदमी अपनी बाइक पर उन दोनों के सामने रुकता है और उतरकर निखिल के पास जाता है।
ओहो, क्या बात है, साड़ी में तो तू बिल्कुल पटाखा लगती है। <laughs> आजा जाने मन।
कौन हो? तभी वो आदमी शर्मिला का हाथ पकड़ने की कोशिश करता है।
यहाँ से चला जा, वरना तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा।
<laughs> तू तो नामर्द है, नामर्द। अपनी बीवी को तो संभाल नहीं सकता और बात करता है मुझे मारने की। <laughs>
अरे मारो इसे निखिल। और निखिल उस आदमी को मारने लगता है, लेकिन वो आदमी काफी ताकतवर था। वह निखिल को दो बार में ही बेहोश कर देता है। हाँ, कैसा पति मिला है मुझे ये, एक काम नहीं होता इसके। हाँ।
छोड़ूंगा नहीं तुझे।
वहीं वो आदमी शर्मिला को धमकी देकर चला जाता है। शर्मिला घर वालों को कॉल कर देती है तो सभी लोग वहां पर पहुंच जाते हैं। वहीं निखिल को जल्दी से अस्पताल ले जाया जाता है। निखिल को होश आता है।
शर्मिला, तुम ठीक तो हो ना?
हाँ वो तो ठीक है, लेकिन दामाद जी आप तो उसके एक ही बार में ढेर हो गए। हाँ, दम ही नहीं है इनमें तो।
अपने पति को ऐसे क्यों बोल रही हो शर्मिला?
तो शर्मिला भी मुंह बना लेती है और तभी वैजयंती के पास बिंदु की कॉल आती है और वो कॉल उठा लेती है। वैजयंती बिंदु की बात सुनने के बाद बिल्कुल शॉक्ड हो जाती है। हे राम, ये क्या कह रही है तू? क्या हुआ सासू माँ? तो आखिर बिंदु ने ऐसा क्या बताया था वैजयंती को कि वह बिल्कुल शॉक्ड रह गई थी? जानने के लिए आगे के एपिसोड तक बने रहिएगा।